आप सभी लोगों ने हाल ही में सुना होगा कि मिल्खा सिंह की डेथ हो चुकी है और आप लोगों को ये भी मालूम होगा कि इसी सप्ताह इनकी पत्नी की भी डेथ हो चुकी थी। ठीक है, तो आप सभी लोग ऊपर वाले से दुआ करिए कि इन दोनों लोगों की आत्मा को शांति मिले और इनके परिवार को इस दुख की घड़ी में सहन शक्ति की, इस दुख की घड़ी को सहन शक्ति की दे। समझ रहे हैं आप लोग? और आप सभी लोग जानते हैं कि हमारे देश की आन शान बन रहे हैं मिल्खा सिंह, और इन पर एक मूवी भी बनी हुई थी, भाग मिल्खा भाग, उसे भी आप लोगों ने देखा होगा। बहुत कुछ आप समझ सकते हैं कि उससे आप लोगों को सीखने को भी मिला होगा। तो चलिए आज की इस क्लास में हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं कि इनका किस तरह से कैरियर रहा है, क्या सफ़र रहा है और क्या-क्या इन्होंने उपलब्धियां हासिल की हुई हैं। कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट भी हैं, उन्हें भी हम लोग देख लेंगे। ठीक है, तो आप सभी को मालूम है कि 18 जून 2021 को आखिरी सांस इन्होंने चंडीगढ़ में जो पीजीआई एमईआर हॉस्पिटल है ना, अस्पताल, उसी में ली हुई है। इनकी पिक्चर आप लोग देख सकते हैं और आप लोगों ने कई जगह देखा भी होगा। ठीक है, इनके पूरे नाम की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि मिल्खा सिंह था। इनका दूसरा नाम या फिर आप कह सकते हैं कि उपनाम उड़ता सिख, और अक्सर आप लोग उड़ता सिख के नाम से इन्हें पहचानते थे। इनके जन्मतिथि को लेकर विवाद है। कई किताबों में आप देखेंगे कि 8 अक्टूबर 1935 देखने को मिलेगी, कई किताबों में आप देखेंगे 20 नवंबर 1929 देखने को मिलेगी। तो आप कह सकते हैं कि आज़ादी के पहले इनका जन्म हुआ था। लेकिन आप देखेंगे कि इनका जन्म स्थान गोविंदपुरा, जो वर्तमान में पाकिस्तान में पड़ता है, हुआ था। और आप सभी लोगों को मालूम ही होगा कि 1947 तक भारत और पाकिस्तान एक हुआ करते थे और 1947 में आप देखते हैं कि दो देश बन जाते हैं और यहाँ आप देख भी सकते हैं, एक भारत और दूसरा पाकिस्तान। और आप सभी जानते होंगे कि बंटवारे के समय, भारत और पाकिस्तान के बंटवारे के समय बहुत बड़ी संख्या में दंगे होते हैं। इसमें आप कहिए कि हजारों लोगों की मौत होती है। उसमें मिल्खा सिंह के भी परिवार के मेंबर थे। उसके बाद ये पाकिस्तान चले जाते हैं। कुछ समय के बाद आप देखेंगे भारत आ जाते हैं और इनकी कर्मभूमि भारत रही है। ये भारतीय हैं, समझ रहे हैं। जन्म भले ही इनका पाकिस्तान में हुआ हो, लेकिन इनका कर्मभूमि भारत है। इन्होंने भारत की तरफ से खेला है। ठीक है, तो आप देखेंगे इनकी कर्मभूमि भारत रही है। और इनकी पत्नी थी जो निर्मल कौर, और इनके तीन चार बच्चे हैं, एक बेटा है और तीन बेटियां हैं। और ऐसा भी माना जाता है कि इन्होंने एक बेटे को गोद भी लिया था, विक्रम सिंह को, जो आप जानते हैं कि टाइगर हिल के युद्ध में शहीद हो गए थे 1999 में। आप देखते हैं ना भारत पाकिस्तान के बीच उसी युद्ध में। ठीक है, और आप लोगों को ये भी मालूम होना चाहिए कि इन्होंने सेना में सैनिक थे, उन्नीस सौ इक्यावन में इन्होंने सेना में भर्ती हुए थे, ठीक है। इन्हें पद्मश्री से भी नवाजा गया था। और पद्मश्री के बारे में आप लोग जानते होंगे कि उन्नीस सौ चौवन में इसकी स्थापना हुई थी। और पद्मश्री आप जानते हैं कि कला, शिक्षा, उद्योग, साहित्य, विज्ञान हो, खेल का क्षेत्र हो या चिकित्सा का क्षेत्र हो या समाज सेवा का क्षेत्र हो, इन सभी क्षेत्रों में दिया जाता है, ठीक है। और आपको बता दूं कि ये चौथे नंबर पर आता है। पहले भारत रत्न देखते हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, उसके बाद आप देखेंगे पद्मश्री देखने को मिलेगा। अगर हम लोग इनके करियर की बात करें, इनके सफ़र की बात करें, तो इसमें आप देखेंगे कि इन्होंने सेना में उस समय आप देखेंगे कि काफ़ी मेहनत की और सेना में ही रहते हुए 200 मीटर और 400 मीटर में अपने आप को स्थापित किया और कई प्रतियोगिता में आप देखेंगे कि इन्होंने सफलता भी हासिल की। फिर आप देखते हैं कि सन उन्नीस सौ छप्पन में जो मेलबर्न में ओलंपिक खेल होते हैं, कब? उन्नीस सौ छप्पन में, तो इसमें आप देखेंगे दो सौ और चार सौ मीटर में इन्होंने भारत का प्रतिनिधित्व किया। लेकिन आप देखेंगे कि उस समय ना तो इतनी सुविधाएं थी, ना ही इन्हें कोई अनुभव था, तो इसमें असफल हो जाते हैं, यानी कि इसमें सफलता नहीं मिल पाती इन्हें। लेकिन एक दिलचस्प बात ये हुई कि इसमें आप देखेंगे कि चार सौ मीटर प्रतियोगिता में जो विजेता थे चार्ल्स जेकिंस, इनके साथ इनकी मुलाकात होती है। काफ़ी कुछ वो इन्हें सलाह भी देते हैं और ट्रेनिंग के तरीकों से भी अवगत कराते हैं, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि मिल्खा सिंह सल, साल उन्नीस सौ सत्तावन में चार सौ मीटर की दौड़ को पूरा करके नया राष्ट्रीय कीर्तिमान बनाते हैं। फिर आप देखते हैं कि साल उन्नीस सौ अंठावन में कटक में आयोजित राष्ट्रीय खेल होते हैं, इसमें दो दो सौ मीटर और चार सौ मीटर प्रतियोगिता में राष्ट्रीय कीर्तिमान स्थापित करते हैं और एशियन खेलों में शामिल होते हैं, ठीक है। इन दोनों प्रतियोगिता में आप देखेंगे कि इन्होंने स्वर्ण पदक हासिल किया। और इसमें आप देखेंगे साल उन्नीस सौ अंठानवे में उन्हें एक और महत्वपूर्ण सफलता मिली, जब आप देखें कि ब्रिटिश राष्ट्रमंडल खेलों में चार सौ मीटर प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक हासिल किया। इस प्रकार आप देख सकते हैं कि राष्ट्रमंडल खेलों की व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले स्वतंत्र भारत के पहले खिलाड़ी बन जाते हैं। इस तरह के क्वेश्चंस भी आपकी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। और वैसे भी आप लोगों को मालूम भी तो होना चाहिए कि राष्ट्रमंडल खेलों में व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले कौन थे स्वतंत्र भारत के पहले खिलाड़ी? तो मिल्खा सिंह थे, ठीक है। फिर आप देखते हैं कि साल उन्नीस सौ अंठावन के एशियाई खेल होते हैं और इसमें मिल्खा सिंह के बेहतरीन प्रदर्शन के बाद सेना ने मिल्खा सिंह को जूनियर कमांडर ऑफिसर के तौर पर प्रमोशन कर दिया गया। और बाद में आप देखेंगे कि पंजाब शिक्षा विभाग में खेल निदेशक पद पर भी ये नियुक्त किए गए। और इस पद पर आप देखेंगे मिल्खा सिंह सल, साल उन्नीस सौ अंठानवे तक रहते हैं, उन्नीस सौ अंठानवे में रिटायर्ड होते हैं।
मिल्खा सिंह ने आप देखेंगे कि रोम में 1960 में ग्रीष्म ओलंपिक और टोक्यो के 1964 में ग्रीष्म ओलंपिक में भारत का प्रतिनिधित्व भी किया है। ये आप देखते हैं कि चार साल बाद होते रहते हैं। जिसके बाद आप देखेंगे जनरल अयूब खान, पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, इन्होंने इन्हें उड़न सिख कहकर पुकारा और इसी तरह आप देख सकते हैं कि उनका उड़न सिख नाम पड़ता है। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिए। आपको बता दें कि 1960 के रोम ओलंपिक खेलों में मिल्खा सिंह ने 400 मीटर की दौड़ में 40 सालों के रिकॉर्ड को जरूर तोड़ा, लेकिन आप देखेंगे दुर्भाग्यवश वे पदक पाने में असफल रहते हैं और इस प्रतियोगिता में आप देखेंगे कि उन्हें चौथा यानी कि फोर्थ नंबर प्राप्त होता है। ठीक है, अपनी इस असफलता के बाद मिल्खा सिंह इतने नर्वस हो गए कि उन्हें दौड़ से संन्यास लेने का मन लिया, लेकिन फिर भी बाद में आप देखेंगे दिग्गज एथलीटों द्वारा समझाने के बाद उन्होंने मैदान में शानदारी, शानदार वापसी की। आप भी जानते हैं कि आपका भी कभी कहीं असफलता मिल जाती है तो आपका भी मन करता है कि चलिए छोड़िए सब, लेकिन आप देखेंगे लगातार आप लोग उस क्षेत्र में बने रहें तब आप लोग जीत जरूर हासिल करते हैं। और एक बात और जानते होंगे आप लोग, कहते हैं कि वो हारता वो नहीं है जो मैदान नहीं छोड़ता है, हार तो वो जाता है जो मैदान छोड़ देता है। कम से कम उम्मीद तो बनी रहती है कि आप लोग मैदान में डटे हुए हैं। जो मैदान से हट चुके होते हैं वो तो पहले से ही हार मान चुके होते हैं। ठीक है, तो लगे रहिए, सफलता मिलेगी कहीं ना कहीं जरूर। इसके बाद आप देखेंगे साल उन्नीस सौ बासठ में देश के महान एथलीट जकार्ता में हुए एशियन गेम्स में 400 मीटर में चार सौ चार इंटू चार सौ मीटर रिले दौड़ में गोल्ड मेडल जीतकर देश का अभिमान बढ़ाया मिल्खा सिंह ने। साल उन्नीस सौ अंठानवे में मिल्खा सिंह द्वारा रोम ओलंपिक में बनाए रिकॉर्ड को धावक परमजीत सिंह ने तोड़ा, ये भी हमारे ही थे। ठीक है, इनकी कुछ उपलब्धियों को भी आप लोग देख लीजिए, रिकॉर्ड्स भी रहे हैं। तो साल उन्नीस सौ सत्तावन में मिल्खा सिंह ने 400 मीटर की दौड़ में सैंतालीस दशमलव पाँच सेकंड का एक नया रिकॉर्ड अपने नाम दर्ज किया था, इसे भी याद रखिए। साल उन्नीस सौ अंठानवे में आप देखेंगे मिल्खा सिंह ने टोक्यो जापान में आयोजित तीसरे एशियाई खेलों में 400 और 200 मीटर की दौड़ में दो नए रिकॉर्ड स्थापित किए और गोल्ड मेडल जीतकर देश का मान बनाया। क्या? गोल्ड, ठीक है, जिसका आप लोग देखते हैं कि हमारे देश में काफी महत्व है सोने का, गोल्ड का। ठीक है, इसके साथ ही आप देखेंगे कि उन्नीस सौ अंठानवे में ही ब्रिटेन के कार्डिफ में हुए कॉमनवेल्थ गेम्स में भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीता। ठीक है, साल उन्नीस सौ उनसठ में आप देखेंगे भारत सरकार ने मिल्खा सिंह की अद्वितीय खेल प्रतिभा और उनकी उपलब्धियों को देखकर देखकर उन्हें भारत के चौथे सर्वोच्च सम्मान पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। इसके बारे में हम लोग पीछे बात कर चुके हैं। साल उन्नीस सौ उनसठ में इंडोनेशिया में हुए चौथे एशियाई खेलों में मिल्खा सिंह ने 400 मीटर दौड़ में गोल्ड मेडल जीतकर नया कीर्तिमान स्थापित किया।
पहले आप लोग एक कहानी सुना करते थे, एक कहावत हुआ करती थी, पढ़े पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब और खेलोगे कूदोगे बनोगे खराब। आजकल उल्टा देखा जा रहा है। जो आप समझ सकते हैं किसी भी क्षेत्र में आप अपना नाम कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप लोगों को पढ़ने में मन नहीं है तो छोड़ दीजिए। आप जिस काम में एक तरह से संतुष्ट हैं, जिनमें जिसमें आपका मन लगता है, वही काम करिए। ज़बरदस्ती का कोई काम मत करिए, मैं तो यही कह सकता हूँ। ठीक है, साल 1960 में आप देखेंगे कि रोम ओलंपिक खेलों में मिल्खा सिंह 400 मीटर की दौड़ का रिकॉर्ड तोड़कर एक राष्ट्रीय कीर्तिमान स्थापित करते हैं। और आपको बता दूं कि उन्होंने यह रिकॉर्ड 40 साल बाद तोड़ा था, समझ सकते हैं। और साल उन्नीस सौ बासठ में मिल्खा सिंह ने एशियाई खेलों में गोल्ड मेडल जीतकर एक बार फिर से देश का सिर ऊंचा कर दिया। ठीक है, और फिर आपका भी Biography आपकी भी कवर की जाएगी, वरना आप समझ सकते हैं कि इस देश में करोड़ों लोग हैं, किस किस को लोग नाम याद रखते हैं, हम लोग किस किस के बारे में बात करते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि उनके कर्मों की वजह से ही हम लोग उनके बारे में बात करते रहते हैं। साल 2012 में आप देखेंगे कि रोम ओलंपिक के 400 मीटर की दौड़ में पहने जू, जूते मिल्खा सिंह ने एक चैरिटी संस्था को नीलामी में दे दिया था, तो ये भी आप समझ सकते हैं। 1 जुलाई सन 2012 को उन्हें भारत सर भारत का सबसे सफल धावक माना गया है और जिन्होंने ओलंपिक खेलों में लगभग 20 पदक अपने नाम किए और यह अपने आप में एक ही एक रिकॉर्ड है। मिल्खा सिंह ने अपने जीते गए सभी पदकों को देश के नाम समर्पित कर दिया और पहले उनके मेडल्स के को जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में रखा गया था, लेकिन बाद में आप देखेंगे पटियाला के एक गेम्स म्यूजियम में मिल्खा सिंह को एक मेडल्स को ट्रांसफर कर दिया गया है। ठीक है, कुछ इनके बारे में अनसुनी कहानी भी है, बातें भी हैं, इन्हें भी आप लोग देख लीजिए। तो आप देखेंगे कि जब भारत पाक का विभाजन होता है उस समय मिल्खा सिंह अपने माता पिता को खो दिया था, जिसमें मैंने बात की है ना कि दंगे हुए थे 1947 में जब भारत पाकिस्तान अलग हो रहा था उस समय की बात कर रहे हैं। तो इन दंगों में मिल्खा सिंह ने अपने परिवार के मेंबरों को खोया है। उस समय उनकी आयु 12 साल की थी। तब से वे अपनी ज़िंदगी बचाने के लिए भागे और वापस भारत आए। हर रोज आप देखेंगे मिल्खा पैदल मिल्खा पैदल 10 किलोमीटर अपने गांव से स्कूल का सफ़र तय करते थे और इसी का आप देख सकते हैं कि आगे उन्हें फायदा भी हुआ है। वे इंडियन आर्मी में जाना चाहते थे, लेकिन वो उसमें वे 3 बार असफल भी हुए, फिर भी उन्होंने हार नहीं मानी। लेकिन आप देखेंगे कि उन्होंने कभी हार नहीं मानी और चौथी बार वे सफल हो जाते हैं। 1951 में आप देखेंगे सिकंदराबाद की EME centre में शामिल हुए और उस दौरान ही उन्हें अपने टैलेंट के बारे में पता चला और वहीं से धावक के रूप में उनका करियर की शुरुआत होती है। अगर आप भी दौड़ते हैं, आप भी, आपको भी लगता है तो आप लोग भी कोशिश करिए, इन सभी प्रतियोगिताओं में भाग लीजिए। ठीक है, फिर आप देखेंगे जब सैनिक अपने अपने दूसरे कामों में व्यस्त होते थे तब मिल्खा ट्रेन के साथ दौड़ लगाते थे। ट्रेन, समझ रहे हैं आप लोग। अभ्यास करते समय कई बार आप देखेंगे उनका खून तक बह जाता था, बल्कि कई बार तो उनसे सांसें भी नहीं ली जाती थी, लेकिन फिर भी आप देखेंगे अपने अभ्यास को कभी नहीं छोड़ते हुए और दिन रात लगातार अपना अभ्यास करते रहते। और इसी अभ्यास का आप देख सकते हैं कि उन्हें इंसान एक अच्छा परफेक्ट इंसान बनाते हैं। आप भी लगे रहिए, आप भी अपने क्षेत्र में जो भी काम हो रहा है, ठीक है। और इस तरह के जो भी महान लोग हुआ करें, जो भी चर्चा में लोग रहते हैं, उनके ऊपर जो भी फिल्म मूवी बनती हैं उन्हें आप लोग देख लिया करिएगा। गांधी मूवी को देखिए आप लोग, विवेकानंद मूवी को देख लीजिए आप लोग, उन पर बनी, भगत सिंह, जो भी हो, ठीक है। क्या होता है कि काफ़ी नॉलेज मिलता है, काफ़ी कुछ आप समझ सकते हैं कि जानकारी मिलती है, सीख मिलती है। फिर आप देखेंगे कि उनकी सबसे प्रतिस्पर्धी रेस क्रॉस कंट्री रेस रही है, जहां 500 धावकों में से मिल सिख जो आपके मिल्खा सिंह हैं छठवें नंबर पर रहे थे 500 में। आप समझ रहे हैं, आप कह सकते हैं कि आपकी क्लास में 500 बच्चे हैं, उसमें आपका छठवां नंबर आता है, तो आप कह सकते हैं कि दुनिया भर के बच्चे थे, तो आप अपने आप को गौरवान्वित समझेंगे ना। उन्नीस सौ अंठावन में ही एशियाई खेलों में उन्होंने 400 मीटर और 200 मीटर और 400 मीटर दोनों में ही क्रमशः 6 सेकंड और 47 सेकंड का समय लेते हुए स्वर्ण पदक जीता। और उन्नीस सौ अंठावन के कॉमनवेल्थ खेलों में उन्होंने 400 मीटर रेस 16 सेकंड में पूरी करते हुए गोल्ड मेडल जीता। उस समय आज़ाद भारत में कॉमनवेल्थ खेलों में भारत को स्वर्ण पदक जिताने वाले वे पहले भारतीय थे। उन्नीस सौ अंठावन के एशियाई खेलों में भारी सफलता हासिल करने से के बाद उन्हें आर्मी में जूनियर कमीशन भी मिला, इसे भी हम लोग बात कर चुके हैं। 1960 में रोम ओलंपिक के दौरान भी काफ़ी प्रसिद्ध हुए और उनकी प्रसिद्धि का मुख्य कारण उनकी टोपी थी। और इससे पहले आप देखेंगे रोम में कभी किसी एथलीट को इस तरह की टोपी में नहीं देखा गया था। लोग अचंभित थे कि मिल्खा टोपी पहनकर इतनी तेज कैसे भाग सकते हैं, तो टोपी भी काफ़ी चर्चा बन में रही। उन्नीस सौ बासठ में आप देखेंगे मिल्खा सिंह ने अब्दुल खलीफ को पराजित किया, जो पाकिस्तान का आप देखेंगे सबसे तेज धावक था। और यहाँ ये साबित कर देते हैं कि बाप बाप होता है और बेटा बेटा होता है। उसी समय आप देखेंगे पाकिस्तानी जनरल अयूब खान ने उन्हें उड़न सिख का दर्जा या शीर्षक दिया। 1999 में आप देखेंगे मिल्खा सिंह 7 साल के बहादुर लड़के हविलदार सिंह को गोद लिया, जो कारगिल युद्ध के दौरान टाइगर्स में मारे जाते हैं या फिर शहीद हो जाते हैं। ये भी आप लोग याद रखिए। उसके बाद आप देखेंगे कि इन्होंने इनकी जो जीवनी थी, आत्मकथा थी, जिसे आप लोग Biography भी कह सकते हैं, अपनी जीवनी मेहरा को बेची, जो भाग मिल्खा भाग के प्रोड्यूसर और डायरेक्टर हैं। अपनी जीवनी को उन्होंने केवल एक रुपये में ही बेची। और मिल्खा सिंह यह दावा किया कि उन्होंने 1968 में कोई फिल्म नहीं देखी थी, लेकिन भाग मिल्खा भाग देखने के बाद उनकी आंखों में आंसू आ गए थे और वे फरहान अख्तर के अभिनय से काफ़ी खुश भी थे। सन 2001 में आप देखेंगे मिल्खा सिंह ने यह कहते हुए अर्जुन पुरस्कार को लेने से इनकार कर दिया कि वह उन्हें 40 साल देरी से दिया गया है। या हो सकता है कि देखिए इनकी प्रतिभा को पहचानने में बहुत लंबा समय लग गया हो, ठीक है। एक बार आप देखेंगे बिना टिकट में यात्रा करते समय उन्हें टीटी, जो आप स्टूडेंट लाइफ में काफ़ी करते भी हैं, तो इन्हें भी पकड़ लिया गया और जेल में डाल दिया गया और उन्हें तब भी जमानत मिली थी। तब उनकी बहन ने उनकी बेल के लिए अपने गहने तक बेच दिए। तो ऐसा ऐसा समय भी देखा है और आप भी अक्सर इस तरह का समय देखते रहते हैं, ठीक है, क्योंकि स्टूडेंट लाइफ अगर सही स्टूडेंट लाइफ गुजारी होगी तो बहुत कुछ सीखा होगा। मिल्खा सिंह पर बनी एक फिल्म भी है, उसे भी आप लोग देख लीजिए। भारत में महान एथलीट मिल्खा सिंह ने अपनी बेटी सोनिया सोलंका के साथ मिलकर अपनी biography the race of my life लिखी थी। मिल्खा सिंह की इस किताब से प्रभावित होकर बॉलीवुड के प्रसिद्ध निर्देशक राकेश ओम प्रकाश मेहरा ने उनके प्रेरणादायी जीवन पर एक फिल्म बनाई थी और जिसका नाम भाग मिल्खा भाग था। यह फिल्म 12 जुलाई 2013 में रिलीज हुई थी और फिल्म में मिल्खा सिंह का किरदार फिल्म जगत के मशहूर अभिनेता फरहान अख्तर ने निभाया था। यह फिल्म दर्शकों द्वारा काफ़ी पसंद भी की गई है और इस फिल्म को 2014 में बेस्ट इंटर इंटरटेनमेंट फिल्म का पुरस्कार भी मिला था। तो ये कहानी है मिल्खा सिंह की और आप भी लगे रहिए, फिर से बोल रहा हूँ, आपका भी एक दिन नाम इस तरह से लिया जाएगा, ठीक है।